एक काला ध्याय आज से ठिक पचास स्वर्श पूर आज के दिन ही देर रात्री में हुआ था जब कॉंग्रेस की ततकालिन सरकार ने भारत के समिधान का गला घोंडते वे लोक तंत्र को पूरी तरह समाप्त करने की साजी स्रची थी 25 जून 1975 रात के अंधेरे में स्रीमती इंद्रा गांधी जी के नित्रुत्व में कॉंग्रेस की सरकार ने कैसे भारत के लोक तंत्र को नश्ट करने का प्रियास किया था उस समय के सभी विपक्सी दलों की नेताओं को उसमें से टल बहरी बाचपेई जी सि मौरार जी दैसाई जी सि जैप्रकास नाराण जी सि लाल किष्णा डवानी जी और विपक्स के सभी नेताओं को बंद करके लोक तंत्र के गले को पूरी तर्य घोटने का प्रियास किया था आज जब पचास वर्ष के उपरांद हम इमर्जंसी की उन यादों को उस्मन करते हैं तो स्वाभाई कुरूप से कॉंग्रेस में चेहरे बदले होंगे लेकिन उसका चरित्र उसके हाव भाव आज भी वही हैं जो 1974 में एक बरबर चेहरा उस समय में कॉंग्रेस पार्टी का देखने को मिला था कैसे उन्होंने समिधान की मूल आत्मा कही जाने वाली प्रेम्बल में संसोधन करके उसकी आत्मा को नश्ट करने का प्रियास किया था कैसे कॉंग्रेस ने उस समय देश के नागरिकों के मौलिक अधिकारों को पूरी तरह प्रतिवंदित कर दिया था कैसे न्यायले के अधिकारों को कॉंग्रेस पार्टी ने उस समय में बंधग बना के रख दिया था और आज भी कॉंग्रेस पार्टी में बले ही नेत्रत तो बदला हो लेकिन उसका चेहरा बदला हो लेकिन चरित्रत तो उसका आज भी वही है ये लोकतंत्र की दुहाई देते हैं लेकिन भारत के बाहर जाकर के भारत के लोकतंत्र को कड़गरे में खड़ा करते हैं भारत की चुनाव परणाली पर प्रस्ण चिन्द खड़ा करते हैं भारत के बाहर जाकर के भारत को और इसके लोकतंत्र को कोस्ते हैं भारत के अंदर हर चुनाओं की प्रक्रिया में बाधा पैदा करके एबियम पर अपने अकर्मनेता का दोस्त थोपने का प्रियास करते हैं एक तरह कॉंग्रेस का यत्ताना साही पूर्ण रवया जिसने आज से नहीं या 1975 में ही नहीं आजादी के तत्काल बाद समिधान अंगेकार करने के मातर दो वर्स के अंदर ही देश के समिधान में संसोदन करके धरा 370 को उसमें जवरन डाल करके देश के अंदर देश के एक खंड़ता को चुनौती देने वाली धरा 370 को डालने का प्रियास किया था जेश के अंदरे छोग का आज